कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। आज जिस बारे में बात करना है वो है क्या हिंदुस्तान में सच में dictatorship चल रही है या फिर सब कुछ लीगली हो रहा है। क्योंकि आपने dhruv rathee के वीडियोस देखे होंगे तो उसमें बहुत सारी जगह dhruv rathi ने ये क्लेम किया है कि India is going to become dictatorship soon. मैं भारतीय नागरिक होने के कारण और क्योंकि मैं हिंदुस्तान में ही रहता हूँ तो मैं इस बारे में बात करना सही समझता हूँ। और मुझे ऐसा लगता है कि सबके अपने पॉइंट ऑफ व्यू और परसेप्शन होते हैं, तो मेरा भी एक पॉइंट ऑफ व्यू और परसेप्शन है जो मैं आप सबके समक्ष रखना चाहता हूँ। उस आधार पे आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी रख सकते हैं और मैं उसे समझने की पूरी कोशिश करूंगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं इतना बताना चाहता हूँ कि मैं किसी भी पार्टी या धर्म का सपोर्ट नहीं करता, मैं इंसानियत का सपोर्ट करता हूँ और उससे ज़्यादा सही और गलत के बीच में सही का चुनाव करता हूँ और सही का साथ देता हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले एक और बात, आपको अगर मेरी किसी भी बात से आपकी भावनाओं को ठेस पहुंचे तो मैं माफ़ी मांगना चाहता हूँ और आप मुझसे अगर वो चीज़ कहेंगे, एक्सप्रेस आउट करेंगे तो मैं उस चीज़ का एक्सप्लेनेशन देने की कोशिश करूँगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहली चीज़, क्या हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी खतरे में है? तो मेरा मानना यह है कि हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी तब तक खतरे में नहीं है जब तक हिंदुस्तान की जनता जागरूक है और हिंदुस्तान की जनता को इस बात की समझ है कि क्या सही है और क्या गलत। हिंदुस्तान की जनता ही हिंदुस्तान की सरकार का चुनाव करती है। हिंदुस्तान की जनता ने ही कांग्रेस का चुनाव किया था, हिंदुस्तान की जनता ने ही बीजेपी का चुनाव किया है और हिंदुस्तान की जनता ही आने वाली किसी भी पार्टी या किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का चुनाव करेगी। चुनाव हो रहे हैं तो इसका मतलब dictatorship अभी तक नहीं आई है। आगे क्या होता है उसका मुझे कोई पता नहीं और वह वो शायद आपको भी पता नहीं। कांग्रेस को बहुत वक्त तक हिंदुस्तान की जनता ने सपोर्ट किया, बहुत वक्त तक टाइम दिया था, बट किया, ठीक किया, सही किया, गलत किया, जो भी किया कांग्रेस ने अपने हिसाब से काम किया, उन्हें करने दिया गया। उसके बाद फिर बीजेपी आई, बीजेपी को काम करने दिया। अब आगे जो भी गवर्नमेंट आएगी वो भी हिंदुस्तान की जनता डिसाइड करेगी कि कौन सी गवर्नमेंट आएगी, उसे कितना रखना है, उसे कितना परखना है, उसे कितना वक्त देना है और आगे कौन आएगा कौन जाएगा, ये सब एक चुनाव के माध्यम से होता है। तो इसका मतलब फिलहाल तो dictatorship नहीं आई है। कथित तौर पे dhruv rathi जी ने अपने वीडियोस में ये क्लेम किया है कि आने वाले वक्त पे dictatorship आ जाएगी और शायद ऐसा हो कि उनका यूट्यूब चैनल उड़ा दिया जाए या यूट्यूब से हटा दिया जाए। पहली बात ये कि dhruv rathi जी अगर यूट्यूब पे वीडियोस अपलोड कर पा रहे हैं और उस पर 15 मिलियन से अधिक व्यूज़ आ रहे हैं और लोग अपने ओपिनियंस रख पा रहे हैं, तो फिलहाल के लिए तो dictatorship नहीं आई है। एक और इम्पॉर्टेंट बात या मुद्दा जो मैं डिस्कस करना चाहता हूँ ये ये है कि जर्मनी में बैठकर कोई भी व्यक्ति ये नहीं कह सकता कि हिंदुस्तान में dictatorship चल रही है कि नहीं। मैं भारतीय नागरिक होने के कारण किसी भी इंसान को यह अधिकार नहीं देता कि वो हिंदुस्तान में बिना रहे हिंदुस्तान के खिलाफ कुछ बोल सके, क्योंकि आपको ग्राउंड रियलिटी का कोई एहसास नहीं है। आपको पता नहीं है कि अपोजिशन में कौन बैठा है और चूज़ किसे करना है। आप कभी हिंदुस्तान में रहे नहीं हैं, आप हिंदुस्तान आए हैं और फिर चले गए। आपको नहीं पता हिंदुस्तान के किस इलाके में कौन कितना गरीब है और कौन कितना अमीर है, किसके पास कितना पैसा और किसको किस चीज़ की ज़रूरत है। सरकार ने ऑन ग्राउंड क्या किया है, किसके लिए कितना किया है, किया है भी, इस चीज़ का एहसास नहीं है आपको। तो आप उस बारे में रिपोर्ट्स के आधार पर बात नहीं कर सकते। रिपोर्ट्स के आधार पर बात करना उतना प्रैक्टिकल नहीं है जितना तथ्य के आधार पर बात करना जो ऑन ग्राउंड हो रहा है। मैं चाहूँगा कि dhruv rathi जी हिंदुस्तान आएँ, चार पाँच साल यहाँ रहें, यहाँ के लोगों से बात करें, तब यहाँ की dictatorship और यहाँ की डेमोक्रेसी के बारे में वीडियोज़ अपलोड करें, ताकि उन्हें भी इस बारे में पता हो कि ऑन ग्राउंड लोग क्या फेस कर रहे हैं। हालांकि dhruv rathi के बहुत सारे वीडियोस को मैं सपोर्ट भी करता हूँ और उन्हें भी सपोर्ट करता हूँ, बट उनके बहुत सारे क्लेम्स जो कि परसेप्शन बेस्ड हैं, जो कि स्पेकुलेशंस हैं, उन क्लेम्स का बहुत हद तक लोगों के माइंडसेट पे अफेक्ट करता है, क्योंकि सत्रह मिलियन से अधिक का यूट्यूब चैनल है उनका, और उस आधार पे वो जो कुछ भी कहते हैं उससे जनता का जनता इन्फ्लुएंस होती है, उससे लोग इन्फ्लुएंस होते हैं। तो मैं आशा करता हूँ कि वो तथ्य के आधार पर बात करें, जब हिंदुस्तान आ जाएं, यहाँ के लोगों से बात करें, तब वीडियोस अपलोड करना शुरू करें, तब वो सबके लिए ज़्यादा आसान रहेगा और समझने में आसानी हो। तीसरा पॉइंट जो बहुत इंपॉर्टेंट है डिस्कस करना कि क्या मीडिया आपको रियलिटी दिखा रही है। तो हाँ, मैं ये मानता हूँ कि मीडिया उस हद तक काम नहीं कर रही है जिस हद तक उसे करना चाहिए। मीडिया को फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी बोला गया है, लेकिन मीडिया उन बातों पे ज़्यादा फोकस करती है जो बातें इररिलेवेंट हैं और हिंदुस्तान के लिए इम्पोर्टेंट है ही नहीं। फॉर एग्जाम्पल, इसराइल और गाज़ा में लड़ाई, रशिया यूक्रेन की लड़ाई, पाकिस्तान से कौन भागकर हिंदुस्तान आया, हिंदुस्तान से भागकर कौन पाकिस्तान गया, आज कहाँ पर युद्ध हो रहा है, कब युद्ध हो सकता है, इन सब चीज़ों से फोकस करने से पहले इंडियन मीडिया अगर इंडियन एजुकेशन और इंडियन जीडीपी पे फोकस करेगी तो शायद हिंदुस्तान की जनता के लिए इस बात का आकलन लगाना आसान हो जाएगा कि कौन सी सरकार कितना काम कर रही है, और उस बात को मद्देनज़र रखते हुए हमारे भारत के नागरिक एक अच्छी सरकार का चयन कर पाएंगे। वीडियो में आगे बढ़ते हुए एक और इम्पोर्टेंट जो कवर, एक इम्पोर्टेंट टॉपिक जो कवर करना बाकी रह गया है वो ये कि हमें और आपको भी इस बात का एहसास होना चाहिए कि हमारे लिए किसने कितना काम किया है। हम उस आधार पर अपनी सरकार का चयन करें, सिवाय इसके कि कौन सी सरकार किस धर्म को ज़्यादा सपोर्ट करती है या किस धर्म के लिए सबसे ज़्यादा खड़ी रही है। क्योंकि जब तक आप धर्म के लिए लड़ते रहेंगे, जब तक आप एक दूसरे से लड़ते रहेंगे, तब तक आप ग्रो नहीं कर पाएंगे, तब तक आप इस बात पे ध्यान नहीं दे पाएंगे कि किस सरकार ने एजुकेशन फील्ड में काम किया है, किस सरकार ने एम्प्लॉयमेंट के लिए काम किया है, किस सरकार ने एक्चुअल में डेवलपमेंट के लिए काम किया है। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। देखने के लिए धन्यवाद। ऐसे ही किसी और वीडियो में मैं आपसे मिलूंगा। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।